हिलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल इंप्रूव यूर नॉलेज में आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स आज मैं कच्छे केले के पकॉड़े की रेश्पी ले कराई हूँ इसे बनाना बहुत ही आशान है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है तो आपका टी टाइम हो इस निक्स टाइम हो या टीनर पे भी पकॉड़ा बहुत ही श्वादिश्ट लगता है आप कभी भी बनाईए तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए हम फटा-फट पकॉड़े बनाने शुरू करते हैं आप खेले के पकॉड़े का हरे श्टेप देखिए आपके अभी किचिन में ऐसे ही मज़ेदार पकॉड़े बनके तयार होंगे खेले का पकॉड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम मसाला तयार करेंगे तो हमने लिया है लेचसुन अद्रक, हरेदे मिट प्याज इसे हम एक मिकसर जाड में डालते कुड़े पीस लेंगे तो सबसे पणले हम सभी मसाले को मिकसर जाड में डालेगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे तो आप देख सकते हैं हमने लैसुन प्याज अद्रक का पेश्ट बना लिया है अब हम यहां पर एक बोल लेंगे और इसमें पेश्ट को ट्रांसफर कर लेंगे अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के बागी के पेश्ट भी इसमें डाल देंगे अब हम इसमें लालेंगे आधा काटोरी बेशन यानि की चने का आटा साथ में हम डालेंगे वन फुर्ट काटोरी कॉर्ण फ्लोर यहां पर आप चाहें तो चावल का आटा भी ले सकते हैं यह पकोड़े को काफी क्रिश्पी बनाता है साथ में हम इसमें कुछ सुखे एश्पाशिस एड करेंगे तो यहां पर हम एक चमच धनिया पौडर डालेंगे यानि की कोडियांडर पौडर हमने हरी मिर्च डाल रखा है तो इसके लिए हम एक चमच लाल मिर्च पौडर डालेंगे कलर आने के लिए आधी चमच हल्दी पौडर डालेंगे श्वार के अनुशार हम इसमें नमक डाल लेंगे बेजन है तो हम इसमें वन चमच आजवायन डालेंगे आजवायन को हम हथेली पे मीज के डालते हैं और थोड़ा सा हम इसमें हींग डाल लेंगे यानि कि वन फोर्थ चमच या दो चुटकी आप कहिए शारे इंगेज को हम अच्छे से फेंटेंगे तो यहां पे हम थोड़ा थोड़ा पानी डालके घोल बनाएंगे तो इसमें लम्स नहीं पड़ता है बढ़ियां सा एक पेटर तयार होता है पकोड़े का तो आप देख सकते हैं हमने पकोड़े के खोल को अच्छे से फेंट के तयार कर लिया है सभी पकोड़े का खोल इसी तरीके से बनता है यानि कि इतनी ही गाड़ी अपनी खोल होनी चाहिए अब हम इसे ठाक के छोड़ देंगे 10 से 12 मिनट के लिए जिससे की अच्छे से अप प्रवाइन को काट देंगे और ऐसे हम बीच से एक सी दो कट लगा देंगे यह असानी से छिलने का ट्रीक है फिर हम इसे नाइफ की मदब से ऐसे करते हुए इसके छिल के कुपस्तार देंगे केला एक तम ताजी होनी चाहिए पकी होनी चाहिए तो उसका पकोड़ा बहुत बढ़ियां तयार होता है तो आप देख सकते हैं हमने केली के सिलके कुछ आकू से अच्छे से हटा लिया है अब हम सिलका को साइट कर लेंगे और केला को काटना भी खा दे रहे हैं तो आप कभी भी पकोड़ा बनाईए तो दो तरीके से बना सकते हैं या तो इसका स्लाइस कर लिए ऐसे पतले पतले और एक दुसरा तरीका भी है इसमें हम ऐसे फिंग्लर के जैसे कट लगाएंगे ये भी बच्चों को बहुत पसंद है और बनाना भी आसान है तो हम ऐसे लिदेख सकते हैं तो दोनों तरीसे से पकोडे काट ले रहे हैं तो आप देख सकते हैं अपनी भी फुल सुकी है इसमें वी बिल्य लंब्स नहीं है और एक दम पकोडे के लिए तयान है इस टेख सेब लो तो आप देख सकते हैं पकोडा डालते तुरन तेडने लगा तो इसमें हम सभी पकॉड़े डालेंगे, एक बैस में जितना पकॉड़ा आ सके आप डाले, जिहान दे, फ्लेम मेडियम लखना है हमें पकॉड़े के लिए, चलिए हम पकॉड़े को एक बार लट लेते हैं, तो आप देख सकते हैं कितना बढ़ आपना पेला का फिंगर से पकोड़ा तैयार हो रहा है हमें उलट पलट के इसे साथ आठ मीनर तक पका लेना है जिससे अच्छे से अपना केला पक जाए और उपर से क्रिश्पी हो जाए तो अब देख सकते हैं दोनों साइड से अपना पकोड़ा एकदम सुन्दर कलर प्रिश्पी और नीचे से पक भी चुका है केला तो ऐसे भी बहुत बढ़ी पक जाता है तो बच्छा में से चमत से टेखा करते हुए एक्ट्रा से जीरा देंगे और इसे हम एक प्लेट में नि कर लेते हैं तो हमने पेटर में यह पतले पतले अपने केले को डाल रखा है और सेम प्रोसेस से हम इसे डीव करेंगे एक्ट्रा वेटर गिरा देंगे और धीरे से हम अपने पकोड़े को छोड़ देंगे एक बार में इतना पकोड़ा आ सके उतना हमें छोड़ना है उसके मुकाबले ये जल्दी पक जाता है क्योंकि इसकी फिक्नेस बहुत कम होती है यानि कि पतली-पतली होती है तो ये जल्दी पक जाता है तो आपको जो धी तरीका पसंद आए उसे डालिए फिर हम मेडियम गैस पर इसे ब्राउन होने तक प्रिश्पी होने तक पका लेंगे आप देख सकते हैं हमने दोनों साइड से उलट पलट के पकोड़ा को एकदम प्रिश्पी कर लिया है और ये तो पक ही गया है पकने का कोई तो ये नहीं है निकाल लेते हैं इसे टेरा कर के आप आधा मिनट तक रखेंगे एक श्ट्रा तेर कड़ाहे में वापस सला जाएगा और इसे हम इसी प्लेट में निकाल लेंगे तो फ्रेम्स आप देख सकते हैं दोनों तरीके से पकोड़े बनकर कयार है देखने में सुन्दर हुआ है, खाने में तो टेष्टी लगता ही है तो चलिए हम बाकी के सभी पकोड़े ऐसे ही बना लेते हैं तो friends आपने देख लिया, केले का पकोड़ा बनाना कितना आशान है और खाने में तो बहुत ही टेष्टी लगता है तो इस क्रिश्पी पकोड़े को आप भी जरूर ट्राइ कीजिए और प्लेज हर बार की तरह मेरी चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए कॉमेंट बक्स में अपना कॉमेंट तरूर लिखिए आपको कैसी लग रही है मेरी रेश्पी धन्याबाद